The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। अंतिम समय में हमें अधिक से अधिक रिवीजन करना चाहिए, इसी उद्देश्य के लिए हम लोग अपने प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए फटाफट आज के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं और देखते हैं किसमें कितना है दम। तो इस प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है उसमें लिखा गया है, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है। तो कौन सा जोड़ा गलत है ये आपको बताना है। एक तरफ राजाओं के नाम दिए गए हैं, एक तरफ उनके समय आए हुए यात्रियों के नाम रखे गए हैं। तो यहाँ पर विकल्प डी शाहजहां के समय कौन आया था, जूडान आया था। ये वाला जोड़ा जो दिया गया है ये हमारा गलत है, यानी कि जो गलत है वही हमारा सही है। तो पहले प्रश्न के लिए विकल्प डी हमारा सही रहेगा। दूसरे नंबर पर चलते हैं हम लोग। भारत में पुर्तगाली साम्राज्य की संस्थापक कौन माने जाते हैं? तो पुर्तगाली साम्राज्य जो है भारत में, उसके संस्थापक किसे माना जाता है? दूसरे प्रश्न के लिए विकल्प आप फटाफट देखते जाइए और जल्दी जल्दी इसका आंसर बताते चलिए। दूसरे विकल्प के लिए आप दूसरे प्रश्न के लिए आपका विकल्प सी अल्फांसो दा अल्बुकर्क बिल्कुल सही रहेगा। तीसरे नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है, यानी कि सही समय के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है, पहले कौन आया फिर उसके बाद कौन आया, इसी प्रकार से क्रम आपको लगाना है। चार विकल्पों को ध्यान से देख लीजिए। तीसरे जो प्रश्न है उसका आपका जो विकल्प ए है वो आपका बिल्कुल सही रहेगा, शंकराचार्य, रामानुज, फिर उसके बाद चैतन्य महाप्रभु आए थे। आगे बढ़ते हैं अपने चौथे नंबर के प्रश्न पर और एक मिनट का समय दीजिए। हाँ, प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? तो अश्वघोष के समय कौन राजा था ये आपको बताना है। चौथे प्रश्न में विकल्प सी कनिष्क बिल्कुल सही रहेगा। मगध का कौन सा सम्राट अपरा परशुराम के नाम से जाना जाता है? तो अपरो पर सॉरी अपरो पर, परशुराम के नाम से कौन जाना जाता है? यहाँ पर आपका पांचवें नंबर में विकल्प डी महापद्म नंद बिल्कुल सही रहेगा। छठे नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस कानून ने पहली बार भारत में एक क्रियाशील विधान परिषद का सृजन किया था? तो किस चार्टर्ड एक्ट के द्वारा विधान परिषद का गठन किया गया था? छठे प्रश्न के लिए विकल्प सी चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तिरपन आपका बिल्कुल सही रहेगा। सातवें नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन I N A अधिकारी captain P K Sehgal, captain Shahnawaz Khan और कैप्टन जी एस ढिल्लो के मुकदमे में उनके बचाव पक्ष में था? तो आज़ाद हिंद फौज के जो क्रांतिकारी साथी थे उनका मुकदमा कौन लड़ रहा था ये आपको बताना है। सातवें प्रश्न में विकल्प ए भोला भाई देसाई बिल्कुल सही रहेगा। आठवें नंबर पर चलते हैं। महात्मा गांधी ने अंततः सविनय अवज्ञा आंदोलन कब स्थगित किया था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी ने कब खत्म किया था? आठवें प्रश्न का विकल्प डी उन्नीस सौ चौंतीस बिल्कुल सही है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था?
तो ये प्रसिद्ध नारा किसने दिया था, सबको पता होना चाहिए। ये नारा आपका इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह के द्वारा दिया गया नारा है। विकल्प आपका सी सही रहेगा। अब एक लंबा चौड़ा प्रश्न है, इसके लिए थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। हाँ, एक कथन है, उसके आगे क्या दिया गया है, निष्कर्ष दिया, कथन है, फिर कारण दिया गया है। कथन में यहाँ ये आपका कथन दिया गया है, प्रारंभिक राष्ट्रीय आंदोलन की आधारभूमि आधारभूत कमजोरी उसका संकीर्ण सामाजिक आधार था। ठीक है, अब इसके कारण में क्या लिखा है, यह इसमें सम्मिलित होने वाले सामाजिक समूहों के संकीर्ण हितों के लिए लड़ता था। तो एक कथन का जो कारण दिया गया है उसके आधार पर ये चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से कौन सा विकल्प सही है ये आपको बताना है। तो फटाफट आप विकल्प पढ़ लीजिए। इसलिए हमारा जो विकल्प सी है वो हमारा सही है, यानी कि जो कथन लिखा गया है वो तो सही है, जो कारण लिखा गया है वो हमारा गलत है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं अपने ग्यारह नंबर के प्रश्न पर, और एक मिनट का पहले इसको एडजस्ट कर लेते हैं हम लोग। हाँ, पार्कलैंड एक वनस्पति होती है, ये कहाँ की विशेषता है? तो पार्कलैंड जो वनस्पति है ये कहाँ पाई जाती है? ग्यारह नंबर में आपका विकल्प बी जो है समाना घास के मैदानों में पार्कलैंड वनस्पति पाई जाती है। भूकंप की तीव्रता किससे नापी जाती है? सबको पता है भैया, भूकंप की तीव्रता जो है रिएक्टर पैमाने से नापी जाती है। अब तेरह नंबर में भी आपके जो सूची मिलाने वाले प्रश्न हैं तो उसको हम लोग क्या करते हैं कि विकल्प बाद में देखेंगे, पहले हम लोग यहाँ पर जोड़ा मिला लेते हैं। एक तरफ एल्युमिनियम कंपनियाँ हैं और दूसरी तरफ वो कहाँ पर हैं ये आपको बताना है। तो पहला है वालको। वालको कहाँ पर है? वालको आपका कोबरा में है। हिंडाल्को कहाँ पर है? हिंडाल्को के बारे में सबको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, रेणुकूट में है। इंडियन एल्युमिनियम कंपनी कहाँ है? ये सबसे ऊपर हीराकुंड में है। और नालको कहाँ है? कोरापुट में है। तो इस प्रकार अगर आप विकल्प को देखेंगे तो तेरहवें प्रश्न के लिए आपका ये जो विकल्प बी है ये आपका विकल्प बी बिल्कुल सही रहेगा। चौदह नंबर चलते हैं, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो चलिए बताइए कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ गर्म जल के स्रोत है और दूसरी तरफ उनकी स्थिति है, कहाँ पर वो हैं। तो चौदह प्रश्न के लिए जो ये विकल्प बी है, ज्वालामुखी ये जम्मू कश्मीर में है, ये पूरी तरह से गलत है। आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर पर, निम्न में से कौन सा एक देश जी एट का सदस्य नहीं है? तो यहाँ पर हमारा आंसर विकल्प सी स्पेन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। बौद्ध जो बौद्धों की अधिकतम संख्या है वो किस राज्य में पाई जाती है? यानी बौद्ध धर्म को मानने वाले सर्वाधिक किस राज्य में रहते हैं? तो सोलहवें का विकल्प सी महाराष्ट्र बिल्कुल सही है। सत्रह नंबर चलते हैं। दो हज़ार पाँच और छः में प्रारंभ की गई एक योजना है जिसका नाम है भारत निर्माण। इस योजना से कौन संबंधित नहीं है ये आपको बताना है। चार विकल्पों में भारत निर्माण योजना से कौन संबंधित नहीं है?
तो सत्रह नंबर में विकल्प बी ग्रामीण स्वच्छता से संबंधित भारत निर्माण योजना नहीं है। आगे बढ़ते हैं अठारह नंबर पर, बी I F R किससे संबंधित होता है? तो बी I F R का संबंध किससे है? विकल्प फटाफट पढ़ते जाइए। तो इसका जो पहला विकल्प है रुग्ण औद्योगिक इकाइयों के पुनर्निर्माण से संबंधित बी I F R होता है। आर्थिक नियोजन किस प्रकार का विषय होता है? आर्थिक नियोजन किस प्रकार का विषय है? हमें पता होना चाहिए आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का विषय है। बीस नंबर पर चलते हैं। मुद्रा एवं वित्तीय मामलों में सरकार का वित्तीय अभिकर्ता और सलाहकार कौन होता है? सरकार का वित्तीय अभिकर्ता और सलाहकार कौन होता है? विकल्प सी आर बी आई होता है। अब यहाँ पर नगर पंचायत के, हाँ ठीक है, नगर पंचायत की वार्ड समिति के विषय में यहाँ पर कुछ वाक्य लिखे गए हैं, आपको बताना है ये चार वाक्यों में से कौन से वाक्य सही हैं। उसके आधार पर हमारे विकल्प नीचे दिए हुए हैं। तो इक्कीस नंबर के प्रश्न के लिए जो तीसरा वाला विकल्प है, सॉरी तीसरा वाला जो विकल्प है ये विकल्प सी, ये हमारा सही रहेगा। यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा ये वाक्य आपके नगर पंचायत में वार्ड समिति के बारे में सही हैं और बाकी सब गलत हैं। आगे बढ़ते हैं अपने बाईस नंबर के प्रश्न पर। अगर एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र देना चाहे तो वो किसे संबोधित करते हुए अपना त्यागपत्र देगा? हाई कोर्ट का जो न्यायाधीश होता है वो किसे त्यागपत्र देता है? बाईस का ए राष्ट्रपति, बिल्कुल सही है। तेईस नंबर चलते हैं। लोकसभा और राज्यसभा की जो गणपूर्ति संख्या होती है वो कितनी होती है? तो तेईस नंबर में विकल्प सी कितना होता है? वन बाई टेन होता है। टोटल सदस्यों का वन बाई टेन होता है। चौबीस नंबर चलते हैं। निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो इन चार विकल्पों में से कौन सा मौलिक कर्तव्य है ये आपको बताना है। तो चौबीस नंबर में जो आपका विकल्प बी है, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना और महत्व प्रदान करना, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का एक जैव सूचक है? तो वायु प्रदूषण का एक जैव सूचक कौन सा है? छब्बीस नंबर में विकल्प बी लाइकेन, बिल्कुल सही है। सत्ताईस नंबर पर चलते हैं। लार निम्नलिखित में से किसके पाचन में सहयोग होती है? तो हमारे मुंह में जो लार पाई जाती है वो किसका पाचन करती है? तो दिए गए विकल्पों में से लार्ज जो लार होती है वो स्टार्च का पाचन करती है, यानी कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन करती है। अट्ठाईस नंबर पर चलते हैं। पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? यदि पृथ्वी की आयु का पता लगाना है तो कौन सी विधि हम लोग अपनाएंगे?
अट्ठाईस नंबर में विकल्प डी यूरेनियम विधि बिल्कुल सही रहेगा। उनतीस नंबर पर चलते हैं, निम्नलिखित में से किसके निर्माण में फिनॉल का उपयोग किया जाता है? तो फिनॉल का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? उनतीस नंबर में आपका आखिरी विकल्प डी बेकेलाइट बिल्कुल सही है। तीस नंबर पर चलते हैं, आकाश नीला दिखाई देता है। तो भैया आपको बताना है आकाश नीला क्यों दिखाई देता है। तो तीस नंबर के प्रश्न के लिए जो पहला वाला विकल्प है प्रकाश के प्रकीर्णन, इस घटना के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। अब इकतीस नंबर से हमारे गणित के प्रश्न स्टार्ट होते हैं। ये गणित के प्रश्न हम लोग यहाँ पर सॉल्व नहीं करते हैं, इसलिए हम लोग सीधे चलते हैं अपने छत्तीस नंबर पर। पृथ्वीराज रासो, इसके ये ये एक पुस्तक है पृथ्वीराज रासो, ये किसकी रचना है ये आपको बताना है। तो छत्तीस नंबर का विकल्प सी चंद्र बरदाई बिल्कुल सही रहेगा। ये आसान प्रश्नों को हम लोग थोड़ा स्पीड में सॉल्व करते हैं। लोहा मानना क्या क्या अर्थ होता है? तो इसका विकल्प सी श्रेष्ठता स्वीकारना बिल्कुल सही रहेगा। आपको संधि विच्छेद करना है, किसका करना है? धर्मात्मा का। धर्मात्मा का संधि विच्छेद क्या होगा? अड़तीस नंबर में विकल्प बी धर्म प्लस आत्मा। उनतालीस नंबर पर आप निसंकोच चले जाइए चले जाओ, आप निसंकोच चले जाओ, ये एक वाक्य दिया गया है, ये वाक्य गलत है, इसको आपको शुद्ध करना है इन चार विकल्पों में। तो उसका सही वाक्य क्या बनेगा? विकल्प सी आप निसंकोच चले जाइए, विकल्प सी यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है। चालीस नंबर चलते हैं, आंखों के सामने घटित घटना पर विश्वास तो करना ही पड़ेगा। तो ये जो अंडरलाइन में लिखा गया है इसमें बताना है इसके लिए एक शब्द क्या बनेगा। आंखों के सामने घटित होने को हम लोग क्या कहते हैं? प्रत्यक्ष कहते हैं। विकल्प ए हमारा बिल्कुल सही रहेगा। अब हमारे जो इकतालीस नंबर के प्रश्न हैं वो अंग्रेजी के प्रश्न हैं, तो जिसको अंग्रेजी कुछ भी नहीं आती है, जिन्होंने अंग्रेजी नहीं पढ़ा वो स्किप करके थोड़ा वीडियो में आगे बढ़ सकते हैं। और अगर आपको अंग्रेजी थोड़ा बहुत भी आती है तो इसको आप सोल्यूशन देख लीजिए, और बाकी ये सारा जो है इसको आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और डाउनलोड करके आराम से इसको पढ़ के फिर आंसर देने की कोशिश करिए। तो ऊपर जो आपका गद्यांश दिया गया है उसके आधार पर हमारा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, which captain got run out in the Edgbaston game. तो एड एडबेस्टन का जो गेम था उसमें रन आउट कौन हुआ था, उसका विकल्प ए रहेगा जो रूट, बिल्कुल सही है। आप जब पूरा पैराग्राफ पढ़ेंगे तो अपने आप इसका आंसर मिल जाएगा। अगले प्रश्न में बयालीस नंबर में हमें फिल इन the blanks करना है, खाली स्थान भरना है। तो बयालीस नंबर में हमारा दिया गया है why are you always so suspicious me, तो यहाँ पर क्या खाली स्थान आएगा ये आपको भरना है। अब आपको क्या करना है कि वीडियो पॉज करके अपना पूरा दिमाग लगा लेना है। हम यहाँ पर सिर्फ सोल्यूशन ही बता रहे हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, विकल्प सी ऑफ आएगा।
तैंतालीस नंबर में भी वीडियो पॉज करके अपने हिसाब से इसका पहले आंसर ढूंढ लीजिए, फिर हमारा सोल्यूशन देखिए। I am sure that I am sure that principal, फिर यहाँ खाली स्थान है, इन his room. तो फिल इन the blanks क्या इसमें सही रहेगा? फोर्टी थ्री नंबर में आपका विकल्प सी मस्ट बी सही रहेगा। चौवालीस नंबर आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट का प्रश्न है, एक सेंटेंस दिया रहेगा। डायरेक्ट में कौन सा सेंटेंस है? Are you the manager I said. अब इसको इनडायरेक्ट में आपको कन्वर्ट करना है, तो पहले इसको आप स्वयं करिएगा, गलत सही कुछ भी करिए, उसके बाद हमारा सोल्यूशन देखिएगा। इसके लिए चौवालीस नंबर में जो पहला विकल्प है I asked him whether he was the manager, ये बिल्कुल सही रहेगा। पैंतालीस नंबर में एक्टिव पैसिव का प्रश्न है, एक वाक्य है जो एक्टिव में दिया रहेगा, your body use water for fat, तो इसको आपको पैसिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसमें भी आपको वही करना है, वीडियो पॉज करके पहले अपने हिसाब से आंसर निकालना है, फिर सोल्यूशन देखना है। तो पैंतालीस नंबर का जो विकल्प डी है वो हमारा सही रहेगा, water is used for fat by your body. तो अब हम लोग छियालीस नंबर चलते हैं, ये रीजनिंग के प्रश्न है। रीजनिंग के प्रश्नों को भी हम लोग यहाँ पर सॉल्व नहीं करते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए सीधे चल बढ़ते हम लोग अपने इक्यावन इक्यावन नंबर के प्रश्न पर। तो इक्यावन नंबर का प्रश्न हमारा दिया गया है, निम्नलिखित में से किस शहर में सेंट्रल फुटवियर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट स्थित है? तो सेंट्रल फुटवियर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? इक्यावन नंबर का विकल्प सी आगरा बिल्कुल सही है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, भारत में नृत्य और नाट्य नृत्य नाट्य और संगीत के विकास को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से कौन अकादमी जिम्मेदार है? तो किस अकादमी के द्वारा नृत्य नाट्य और संगीत को बढ़ावा दिया जाता है? तो तिरेपन नंबर का जो आपका आखिरी विकल्प है विकल्प डी संगीत अकादमी बिल्कुल सही रहेगा। चौवन नंबर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक विकल्प मीथेन के उत्सर्जन का स्रोत नहीं है? तो मीथेन कहाँ से नहीं निकलती है ये आपको बताना है इन चार विकल्पों में। चौवन नंबर में विकल्प ए मोटर वाहन बिल्कुल सही है। पचपन नंबर पर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में विश्व बैंक का अध्यक्ष है? तो विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? विकल्प ए जिम योंग किम, ये विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं। छप्पन नंबर चलते हैं, सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित इनमें से कौन सा सिद्धांत सही ढंग से मेल खाता है? तो सौरमंडल की जो उत्पत्ति होती है उसके लिए सबसे उपयुक्त सिद्धांत कौन सा है? तो छप्पन नंबर का जो आपका विकल्प बी है ज्वारीय हाइपोथेसिस, जिसको जेम्स जीन्स और हैरोल्ड जेफरी ने दिया था, विकल्प बी हमारा सही है। सत्तावन नंबर पर चलते हैं, भारतीय राज्यों में मुद्रा बिल होने के लिए एक बिल को कौन प्रमाणित करता है? मुद्रा बिल होने के लिए कौन प्रमाणित करता है?
भारतीय राज्यों में तो राज्य विधानसभा का अध्यक्ष, ठीक है, ये प्रमाणित करता है कोई बिल मुद्रा बिल है अथवा नहीं है। आगे बढ़ते हैं अट्ठावन नंबर पे, अवध के निम्नलिखित में से किस नवाब ने लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा बनवाया था? तो बड़ा इमामबाड़ा किसने बनवाया था? विकल्प ए आसिफ उद्दौला आपका बिल्कुल सही है। उनसठ नंबर पर चलते हैं। भारत के भारत के किस तिथि को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस उनसठ नंबर में आपका विकल्प सी सात नवंबर को मनाया जाता है। आगे चलते हैं अपने करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। साठ नंबर से हमारे करंट अफेयर्स स्टार्ट हो रहे हैं। एक रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट, एक एग्रीमेंट है जिसका नाम है रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट, हाल ही दिनों में चर्चा में रहा है। इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? तो इस एग्रीमेंट में कौन कौन शामिल है? तो इसके लिए जो आप विकल्प नीचे देख रहे हैं उसमें पहला जो विकल्प है वही हमारा सही रहेगा, यानी कि ऑस्ट्रेलिया और जापान इसमें शामिल हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि जो आपके करंट अफेयर्स यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं, इसको पढ़ेंगे ही, इसके साथ हम लोग करंट अफेयर्स के बहुत सारे वीडियो बना रहे हैं। आपकी परीक्षा तक लगभग पचास वीडियो हम लोग करंट अफेयर्स की बनाएंगे, जिसमें एक वीडियो में दस प्रश्न हैं। इस प्रकार टोटल आपके पाँच सौ प्रश्नों का सुपर फास्ट रिवीजन हम लोग करा रहे हैं। तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए। तीन मिनट की मैक्सिमम वीडियो होती है। छोटी छोटी वीडियो बनाने से आप बहुत ही बेहतरीन प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस चैनल पर जो करंट अफेयर्स के प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है उसको आप ज़रूर जाके देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा। चलिए इकसठ नंबर पर चलते हैं। शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ के शासनाध्यक्षों की परिषद की जो उन्नीसवीं बैठक हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने किया था? शंघाई सहयोग संगठन की जो उन्नीसवीं बैठक थी उसकी अध्यक्षता किसने किया था? एम वेंकैया नायडू ने किया था। बासठ नंबर पर हाल ही में संपन्न हुए छठे भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव दो हज़ार बीस का लक्ष्य क्या था? तो बासठ नंबर में देश को कोरोना वायरस मुक्त बनाना, यही हमारा। तिरसठ नंबर चलते हैं। नीति आयोग ने भारत में जन स्वास्थ्य निगरानी के बारे में हाल ही में एक श्वेत पत्र जारी किया है। इस श्वेत पत्र का क्या शीर्षक था? तो तिरसठ नंबर का विकल्प ए विजन दो हज़ार पैंतीस आपका बिल्कुल सही है। चौंसठ नंबर चलते हैं। भारत में बहत्तरवें बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड में किस देश के त्रिसेवा बल दस्ते ने भाग लिया था? तो त्रिसेवा बल दस्ते ने अपने गणतंत्र दिवस की परेड में किस देश की भाग लिया था? तो चौंसठ नंबर में आपका विकल्प सी बांग्लादेश बिल्कुल सही है। पैंसठ नंबर चलते हैं। निम्न में से किस राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत राज अधिनियम को अपनाने की हाल ही में मंजूरी दी है? तो त्रिस्तरीय जो पंचायत व्यवस्था है वो कहाँ अपनाई जा रही है? जम्मू कश्मीर, विकल्प डी में अपनाई जा रही है। आगे बढ़ते हैं। पच्चीस जनवरी को मनाए जाने वाले राष्ट्रीय मतदाता दिवस का विषय क्या था? तो इस साल जो राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है मनाया गया है उसका क्या विषय था?
छियासठ नंबर में विकल्प ए, हमारे मतदाताओं को सशक्त, सतर्क, सुरक्षित और सूचित करना, ये इसका मुख्य विषय था। सिक्सटी सेवन नंबर पर चलते हैं। एक मिनट, प्रश्न थोड़ा बड़ा है। अच्छा चलिए, इस प्रकार के लंबे चौड़े प्रश्न हम लोग करते भी नहीं हैं क्योंकि पी सी एस लेवल के प्रश्न हमें पढ़ना नहीं है। आगे सिक्सटी एट नंबर पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। आम बजट दो हज़ार इक्कीस और बाईस में बीमा कंपनियों में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफ डी आई की सीमा का जो प्रस्ताव था वो कितने प्रतिशत का था? तो एफ डी आई में कितने प्रतिशत निवेश का प्रस्ताव है? तो सिक्सटी एट नंबर में आपका विकल्प जो सी है चौहत्तर परसेंट बिल्कुल सही रहेगा। एक पुस्तक है जिसका नाम है by many a happy accident recollection of a life, इसके राइटर कौन हैं? इसके राइटर हैं वही अपने पुराने हामिद अंसारी चचा। ठीक है, सत्तर नंबर पर चलते हैं। बयासीवें राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप दो हज़ार बीस की महिला एकल का खिताब किसने जीता था? तो इसका जो आंसर रहेगा मनिका बत्रा, विकल्प ए आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे हमारे दस प्रश्न हैं हिंदी गद्यांश के, तो आप पी डी एफ डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल पे जाकर, और फिर आप इस पी डी एफ को आराम से पढ़ते हुए इन सारे प्रश्नों के आंसर और तो इस प्रकार अगर हम लोग गद्यांश के प्रश्नों को भी सॉल्व कर लेते हैं तो टोटल हम लोगों ने यहाँ पर सत्तर प्रश्नों को सॉल्व किया है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।